J.E.206 students से आज हम बात करेंगे और आज आपको मैं बताऊंगा कैसे आप बिल्कुल beginner level से शुरू करके J.E. Advanced, J.E. में दोनों बहुत अच्छी rank लाके एक बहुत ही top IIT में कैसे जा सकते हो ठीक है तो सबसे पहला सवाल तो यह आता है कि क्या यह possible भी है तो भाई मेरे बिल्कुल possible है दो साल आपके पास है पूरे और चलो दो-तीन महीने चलो जा चुक है और तो भी it's a very significant amount of time and कहीं साय students इससे कम टाइम में बहुत अच्छी ranks निकालते हैं राइट and there's no reason why you cannot okay तो exact strategy की बात करने से पहले J26 कोर्स जो मेरा चलता है उस पे बहुत ही प्यारा discount आपके लिए आया है केवल 7500 में आपको कोर्स मिल जाएगा लेकिन तिल 6th of August only using the first link in description ठीक है इस कोर्स में वो सब कुछ है जो आपको IIT जाने के लिए चाहिए especially अगर आपकी coaching में आप struggle कर रहे हो आप चाहते हो कि आप एक All India Rank 1 से सीखो खुद All India Rank 1 आप लाओ या उसके जितना नजदीक आप जाप हो अगर यह आपकी चाहत है एक बहुत ही कम amount of investment में इंस्टेड और 20,000 के वाल 7,500 फुरेट इन चेक दर फर्स लिक के discussion तो इसके बारे में और बताएंगे last में तो सबसे पहली चीज जो आपको समझनी होगी कि timeline क्या रहती है जाई की तो देखे टाइम लाइन रफली यह रहती है कि आपका 2026 में एक्जाम होगा रहे तो जनवरी 2026 से या दिसमबर 2025 से लेकर आप मानलीजे लगबग मही 2026 तक आपका exam phase चलेगा जिसमें exam की last time preparation, test की तयारी, test कैसे देना है, यह सीखना, यह सब बाते mainly की जाते हैं और of course exam के उसमें आपकी conduct हो रहे होंगे so that's the test phase, फिर आपका लगबगा मानलो, नवंबर 2026 और उससे पहले से लेकर maybe नवंबर 2025, यह आपका class 12 वाला एक phase, नवंबर तो नहीं, मैं कहूंगा चलो मार्च से पकड़ लो, मार्च 2026 से लेकर नवंबर 2026, यह आपका class 12th phase रहेगा, जो कहीं न कहीं final phase है, ठीक है, और इसमें आप class 12th की पढ़ाई करना हो गया, 11th का revision करना हो गया, यह सब कामा मेंली करोगे, और उससे पहले 2 phase हो रहाते हैं, एक जो अभी first phase जो आपका चल रहा है, जो है एक beginner preparatory phase, जो मेरे साब से आप मानलो, नवंबर 2026 तक आप पकड़ लो, आपने अभी preparation शुरू की, हम बाद में करेंगे, जब आप आएंगे तब 12th में, तो अभी आपका चल यह current phase होना, इसमें आपका focus होना चाहिए, एक अच्छा base of your jay prep prepare करना, इसका मतलब है अच्छी habits बिल्ट करना, first of all, कि discipline आप में है, आप में इतनी grit है, कि आप questions attempt करते हो, ठकते नहीं हो, you know, sustain करते से हम गबरा नहीं रहें, इसके राबा, accept करना कि jay is actually hard, it's not like it, जैसे तुन्हा 10th में सोचा था, कि IIT Bombay CS जाओ, IIT Delhi CS जाओ, कौन सा बेटर है भाईया, कौन सा बेटर है दी दी रही है, सब से पूछते रहें, जब लोग, उस phase से बाहर निकलना कि भाई, it's actually hard and we will have to work for it, य यह है इस beginner phase का importance सबसे ज़्यादा, and making sure कि आपकी minimum to minimum backlog रहें, ठीक है, especially at a base level, देखो, advance के question नहीं बनते हैं बच्चों से बिलकुल सही बात है, advance की main preparation होती है आपकी January attempt के बाद, ठीक है, main preparation तब होती है advance की, अभी तो आदे बच्चों से नहीं होते है, आपकी बड़ी बात न होता है, ऐसे नहीं होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, this is how it goes, right, quadratic में भी certain question type आपको पता होना चाहिए, भाई, अच्छा, इसमें तो यह लगता है, right, या physics में जैसे rotational में आपको moment of inertia sphere का पूच लिया, तो आपको याद है, tips पे होनी की बात कर रहा हूं है, कि आपको ह इडवांस के सारे PYQ हो जाने चाहिए, या से रोडोव के कुशन बनने चाहिए, नहीं, that's not what I'm saying, I'm just saying every question, every concept on your tips, that's all, इतना को लो 11th में, ठीक है, जो chapter difficult level तक भी समझ आ रहे है, बहुत अची बात है, और जो नहीं आ रहे है, जो नहीं आ रहे है, जो मैंने बोला उतना कल पेस होगी और बहुत सा सलेबस और बहुत सा बैकलोग बन जाएगी, तो यदि आप अच्छे से चल रहे है, तो आप भी बैकलोग कम होगी, नहीं चल रहे है, तो जादा होगी, तो अच्छे से चलो, and एक और इंपोर्टन से पीरिड़ का यह है, कि आपकी कोशिश यह रह बढ़ा जाती है, और बैकलोग इतनी पाइल अप हो जाती कि कबर नहीं हो पाता है, तो इसलिए कोशिश करो कि 11 में यह अच्छे से पढ़ लो, 11 में at least basics हर चैप्टर के आपको आते हो, जितने ज्यादा topics आपको advanced level तक है उतना बढ़िया, लेकिन at least basics आपको आने चाहिए, attempt सब कुछ करना है, लेकिन at least इतना होना चाहिए कि ऐसा नहीं कि कोई topic क्या, कोई question आगया तो पता ही नहीं कौन सा question है, that should not be the case, और बागी तो आगे आप figure out करोगे, channel को subscribe, notify कर लो, मैं आगे और बागते आपको बताता जाओंगा, जैसे से exam आपको पास आएकर, right, and आपको उस format में जब 90 कुशन आगा, किसी कर नहीं आएता है, so I can teach you how to be better in accuracy, speed, know everything fast, learn everything fast, कैसे चीज़े समझनी है, यह सब मैंने उस course में share किया, और क्या cost है, केबल 7500, 2026 तक चलेगा, यह one time cost है, कोई इसमें ऐसा नहीं कि हर महीने कुछ भी नहीं, एक payment देनी है, बस payment के time, 2026 तक आ आपने उसको enough पड़ा है, तीन-चार बार आप उसको revise कर रहे हो, आराम से होगा, ठीक है, तो especially अगर आप अपनी coaching में struggle कर रहे हो, पीछे चल रहे हो, backlog आगई है, समझ में नहीं आ रहे है, ऐसी situation है, उससे बढ़िया कोई resource नहीं है, time भी save होगा, चीज़े भी समझ में आ इसकी cost एक तरीक से देखा जाए तो, right, so it's very cheap, very affordable, but very useful, ठीक है, so do get it using the link in description, और वीडियो सके लिए सब्सक्राइब, नोटिफाई, on कर देना, और निचर description में आपको मेरे free short notes और भी बहुत साय resources मिल जाएंगा, तो चेक करना ना भूलना, thanks for watching, good luck